Hello everyone, welcome to my online classroom, and today in this video we are going to start a new chapter of class 12 Political Science chapter 3 Politics of Planned Development. और देखिए आप जो चैप्टर थर्ड हम स्टार्ट करने वाले हैं इसके बाद जैसे आप स्टार्ट करोगे तो उसका फर्स्ट पेज में आपको काफ़ी सी सारी स्टैम्प्स देखने को मिलेंगी। देखिए ये सारी जो स्टैम्प्स हैं और उसमें जो भी India की जो भी Development रही है, जो भी इन्होंने प्रोग्राम्स या स्कीम्स स्टार्ट की थी, इंट्रोड्यूस की थी, कितना इनको उसमें तरक्की मिली, तो उसी से रिलेटेड एक खुशी को जाहिर करने के लिए उन्होंने ये स्टैम्प्स इंडियन गवर्नमेंट ने स्टार्ट की थी वन बाई वन। तो देखिए इन स्टैम्प्स के बारे में थोड़ा सा यहाँ पे दिया है कंटेंट कि जो स्टैम्प्स यहाँ पे दी गई हैं कि आप देखो कि ये 1955 से 1968 के बीच की स्टैम्प्स हैं और उसमें जो भी प्लान Development हुआ, आप लेफ्ट से राइट या टॉप टू बॉटम देखेंगे तो कितनी जो डिफरेंट डिफरेंट जो स्टैम्प्स हैं वो डिफरेंट डिफरेंट जो भी Development है उसको शो रिप्रेजेंट करती है। जैसे दामोदर वैली है, भाखड़ा डैम है, चितरंजन लोकोमोटिव्स है, गुवाहाटी रिफाइनरी है, ट्रैक्टर सिंड्री फर्टिलाइजर्स हैं, भाखड़ा डैम है, इलेक्ट्रिक ट्रेन है, वीट रेवोल्यूशन है, हीराकुंड डैम है, हिंदुस्तान एयरक्राफ्ट फैक्ट्री है। तो इन्हीं सब प्रोग्रेस जो भी हुई, जो भी Development हुई वेरियस फील्ड्स में, उनको यहाँ पे दर्शाया गया है। तो देखिए आप इससे थोड़ा सा आइडिया मिल जाता है कि इस चैप्टर में बेसिकली हम क्या पढ़ने वाले हैं। तो देखिए लास्ट टू चैप्टर्स की बात की जाए तो वहाँ पे हमने काफ़ी सारे चीज़ें देखी कि किस तरह से जो इंडिपेंडेंट India के जो लीडर्स हैं उन्होंने किस तरह से रिस्पॉन्ड किया, चैलेंजेस जो थे और इस बिल्कुल चैलेंजेस जो थे नेशन बिल्डिंग किस तरह से पूरे राष्ट्र का निर्माण किया जाए, किस तरह से democracy को इस्टेब्लिश किया जाए यहाँ पे। तो इस तरह के चैलेंजेस को हमने दो चैप्टर में प्रीवियस पढ़ लिया है। अब हम पढ़ने वाले हैं थर्ड चैलेंज को, और ये थर्ड चैलेंज है रिलेटेड टू economic development. देखिए किसी भी कंट्री की ओवरऑल ग्रोथ के लिए economic development बहुत मैटर करता है। अगर आपकी कंट्री में economic development नहीं है तो और तरह की जो तरक्की है, जो बाकी सब तरक्की पॉसिबल नहीं हो सकती, क्योंकि economic development पे ही सारी की सारी जो और Development है वो निर्भर करती है, वो डिपेंड करती हैं। तो ओवरऑल अगर आप Development चाहते हो तो आपको एक economic development तो बहुत ज़रूरी है आपकी कंट्री में करने के लिए। तो इसी चीज़ के बारे में पढ़ेंगे किस तरह से इंडियन लीडर्स ने, इंडियन गवर्नमेंट ने किस तरह के काम करे जिससे कि economic development को वो इंश्योर कर सकें सारे लोगों की तरक्की के लिए। तो देखिए फर्स्ट टू चैलेंजेस थे जो उसमें आर लीडर्स ने एक पाथ चूज़ किया कि डिफरेंट और डिफिकल्ट जो था पाथ, बट ठीक है, पर उन्होंने वो पाथ को चूज़ किया। इसी तरह से उन्होंने अपनी सक्सेस को बहुत ज़्यादा लिमिटेड रखा, पर ये भी था कि जो भी चैलेंजेस थे वो और आगे चल के फ्यूचर में और टफ होते गए, मोर इंड्योरिंग होते गए। तो आप देखिए इस चैप्टर के जो बेसिक पॉइंट्स हैं वो आप समझ जाएंगे कि हम पूरा पढ़ लेंगे चैप्टर तो हमें कुछ पॉइंट्स क्लियर हो जाएंगे कि क्या की चॉइसेस होते हैं, क्या डिबेट्स होते हैं अबाउट Development, ठीक है, कि क्या मेन चॉइसेस होती हैं, किसको हमें चॉइस करना चाहिए, किसको नहीं करना चाहिए Development में अपने फ़ायदे के लिए, कितना विकास के लिए, तो किस तरह के डिबेट वहाँ पे हुए, साथ ही कौन सी स्ट्रैटेजी अपनाई गई लीडर्स के थ्रू, जो पहले दो दशकों में जो उन्होंने स्ट्रैटेजी अपनाई थी, ठीक है, कौन सी अपनाई, कौन सी स्ट्रैटेजी को उन्होंने अपनाया इंप्रूवमेंट के लिए, विकास के लिए, और क्यों अपनाया। साथ ही हम ये जानेंगे कि what were the main achievements and limitations of this strategy, कि इन स्ट्रैटेजीज जो भी उन्होंने अपनाई, जो भी लीडर्स ने इन स्ट्रैटेजीज़ को यूज़ किया था, उनके क्या मेन अचीवमेंट्स थे और साथ ही उन पे क्या लिमिटेशंस भी लगाई गई। इसके बाद हम ये भी पढ़ेंगे कि आ, कुछ ऐसी भी Development स्ट्रेटजीज थी जिनको कुछ सालों बाद ही छोड़ दिया गया, ठीक है, शायद वो सक्सेसफुल नहीं रही होंगी इतना, इस वजह से उनको उन स्ट्रैटेजीज को छोड़ दिया गया था। तो चलिए ये सब एक इंट्रोडक्शन पार्ट हो गया है चैप्टर का। अब हम स्टार्ट करते हैं इसके मेन टॉपिक्स। तो देखिए चैप्टर थर्ड है Politics of Planned Development. और देखिए फर्स्ट पैरा में ही अगर देखें तो एकदम, ए, ए, क्योंकि एनसीईआरटी की हमेशा एक खासियत होती है कि वो जब भी कोई चैप्टर को एक्सप्लेन करें या कोई भी बता रहे होते हैं तो वो एक केस स्टडी, एक स्टोरी तो ज़रूर देते हैं और वो रियल स्टोरीज पे से ही कनेक्टेड होती हैं। और साथ ही देखिए मैं इसको स्टार्ट करने से पहले आपको बता देना चाहती हूँ कि इस चैनल पे आपको क्लास सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक का आपका स्पेशली social science से रिलेटेड सारा कंटेंट, सारा मटेरियल, स्टडी मटेरियल आपको मिल जाएगा। तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और साथ ही इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। तो चलिए देखते हैं क्या है plan politics of planned development. तो एग्जाम्पल दिया है, स्टार्ट किया है उड़ीसा से। देखिए उड़ीसा लिखा है बट आजकल हम इसको उड़ीसा नहीं बोलते, हम इसको उड़ीसा बोलते हैं, ठीक है। तो देखिए जिस तरह से ग्लोबल मार्केट में, ग्लोबल मतलब वर्ल्ड के मार्केट में धीरे धीरे स्टील की इतनी ज़्यादा डिमांड बढ़ गई है और उसको देखते हुए अगर उड़ीसा की बात करूँ मैं, ठीक है, उड़ीसा की बात करूँ तो उड़ीसा में सबसे ज़्यादा लार्जेस्ट रिजर्व्स हैं इस आयरन ओर के इन द कंट्री। तो इसके देखते हुए काफ़ी ज़्यादा इन्वेस्टमेंट डेस्टिनेशन के रूप में उड़ीसा काफ़ी हेल्पफुल आप समझ सकते हो और एक अच्छी लोकेशन है जहाँ पे आपको बहुत फ़ायदा मिल सकता है, इन्वेस्टमेंट कर सकते हो आप। तो एक डेस्टिनेशन के तौर पे उड़ीसा आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहता है। तो यहाँ के जो स्टेट गवर्नमेंट है, जो उड़ीसा के स्टेट गवर्नमेंट है, उसने सोचा कि वर्ल्ड में जब इतनी ग्लोबल डिमांड बढ़ती जा रही है आयरन ओर की और स्टील की इंक्रीज हो रही है डिमांड, तो क्यों ना हम अपने फ्यूचर में, ठीक है ना, अनप्रेसिडेंटेड डिमांड, जो भी इस तरह की डिमांड आयरन की बढ़ती जा रही है, आयरन ओर की, तो भविष्य में हम बहुत ज़्यादा पैसा इससे कमा सकते हैं, ठीक है, उम्मीद से ज़्यादा पैसा हम कमा सकते हैं क्योंकि इतनी ज़्यादा डिमांड है। तो इसके बाद ही, इसके साथ ही जो स्टेट गवर्नमेंट है वहाँ की, उड़ीसा की, उन्होंने क्या किया, उन्होंने एक साइन किया एक एग्रीमेंट जिसको मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग बोला जाता है, ठीक है। ये एक सहमति पत्र होता है, एक एग्रीमेंट, एक कॉन्ट्रैक्ट होता है कि हाँ हम आपको अलाउ करते हैं कि हाँ कि आप चीज़ें जो है आप खरीद सकते हो, आप इंडस्ट्री सेटअप कर सकते हो। तो ये जो कॉन्ट्रैक्ट हुआ था ये दो लोगों के बीच में साइन हुआ था। या, किसके साथ ये साइन हुआ, तो ये हुआ इंटरनेशनल और साथ ही जो डोमेस्टिक स्टील मेकर्स थे उनके बीच में एक कॉन्ट्रैक्ट साइन हुआ। तो जो गवर्नमेंट थी उसका बिलीव ये था कि इससे क्या होगा, आगे चल के बहुत ज़्यादा कैपिटल इन्वेस्टमेंट यहाँ पे उड़ीसा में होगा और साथ ही पैसा तो कमाया जाएगा, साथ ही जो एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ भी, क्योंकि जो नेता होते हैं, जो गवर्नमेंट में लोग होते हैं, वो जब भी आप देखना होगा, जब भी आप वो पॉलिटिक्स में आते हैं और आने से पहले जब वो वोट मांगते हैं तो उनका ये बहुत अहम मुद्दा होता है कि वो इस क्षेत्र का विकास कर देंगे, इस क्षेत्र में ज़्यादा से ज़्यादा जॉब्स लाएंगे ज़्यादा से ज़्यादा। तो इसके लिए उन्होंने भी सोचा कि एक बहुत अच्छा चांस है कि इससे कैपिटल भी आएगा बहुत ज़्यादा और साथ ही एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ भी आ जाएंगी लोगों के लिए। तो आयरन और रिसोर्सेज अगर देखें तो यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा अंडर डेवलप्ड और प्रीडोमिनेंटली जो ट्राइबल डिस्ट्रिक्ट्स एरिया है इस स्टेट के, उनमें ये आयरन ओर पाया जाता है। अच्छा, जो ट्राइबल पॉपुलेशन है उनको हमेशा ये डर रहता है कि अगर जब भी कोई इंडस्ट्रीज़ यहाँ पे सेटअप हुई तो उनको लगता है शायद उनको उनके घरों से निकाल दिया जाएगा और जो भी उनका इनकम सोर्स है, जो लाइवलीहुड, जो भरण पोषण का सोर्स है, वो शायद उनसे छीन लिया जाएगा। अगर देखा जाए तो देखिए ट्राइबल जो कम्युनिटी है, ट्राइबल जो आदिवासी लोग हैं, वो वास्तव में मानते हैं कि जो फॉरेस्ट है वही उनके घर होते हैं, उनका पूरा भरण पोषण जो लाइवलीहुड होता है वो इसी पे निर्भर करता है। ठीक है, तो अब ये ट्राइबल लोगों की सोच थी कि अगर कोई इंडस्ट्रीज यहाँ सेटअप हुई तो उनको उनके घर से खाली हटना पड़ेगा, क्योंकि ज़्यादा ज़्यादातर जो आयरन ओर पाया जाता है वो कहाँ पाया जाता है, वो इन ट्राइबल एरियाज में ही पाया जाता है। इसके साथ ही जो इन्वायरमेंटलिस्ट हैं उनको भी डर है। देखिए हर किसी को अपने अपने प्रति जो भी उनको लगता है उस हिसाब से वो डर है। तो इनका डर है कि शायद जब यहाँ पे माइनिंग और इंडस्ट्री सेटअप होगी तो उससे काफ़ी ज़्यादा पॉल्यूशन होगा, तो इन्वायरमेंट को काफ़ी हानि होगी उससे। इसके बाद देखिए सेंट्रल गवर्नमेंट की क्या सोच है, सेंट्रल गवर्नमेंट इसका अपोजिट समझती है। उनको लगता है अगर कोई इंडस्ट्री यहाँ पे सेटअप हुई और अगर हमने उसको अलाउ नहीं किया, ठीक है, यहाँ पे उसको परमिशन नहीं दी कि आप यहाँ पे इंडस्ट्री नहीं लगा सकते, तो ये एक बहुत बैड एग्जाम्पल होगा और शायद इससे क्या होगा आगे चल के और जो कंपनीज हैं वो यहाँ पे हमारी कंट्री में आएंगी नहीं, यहाँ पे इन्वेस्ट इन्वेस्टमेंट नहीं करेंगी और इससे काफ़ी लॉस होगा, इससे Development नहीं हो पाएगी। तो देखिए यहाँ पे तीन लोगों की सोच दिखाई जा रही है, एक आपके ट्राइबल पॉपुलेशन है कि उनकी सोच क्या है, एक इन्वायरमेंटलिस्ट है और एक आपकी जो गवर्नमेंट है वो क्या सोचती है। ठीक है, इसके साथ देखिए मूव करते हैं नेक्स्ट पैरा पे। तो यहाँ पे दिया कि क्या आप कभी आइडेंटिफाई कर सकते हो कि जो वेरियस इंटरेस्ट होते हैं किस तरह से वो इन्वॉल्व होते हैं इस तरह के केसेस में, क्या की पॉइंट्स होते हैं जो मेन conflicts होते हैं, क्या उसके की पॉइंट्स होते हैं, साथ ही क्या कुछ लोग कॉमन पॉइंट्स पे कभी एग्री होते हैं कि नहीं होते हैं, क्या वो लोगों को सेटिस्फाई करते हैं किसी भी इशू में प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करके क्या लोगों के इंटरेस्ट को सेटिस्फाई करते हैं कि नहीं। तो इस तरह के जो क्वेश्चन है काफ़ी बार पूछे जाते हैं और हम इस तरह के क्वेश्चंस काफ़ी फेस भी करते हैं, प्रॉब्लम्स को काफ़ी बिगर क्वेश्चंस बन जाते हैं। पर आपके अकॉर्डिंग अगर सोचा जाए तो किस तरह के Development आप चाहते हो ओडिशा के लिए, ठीक है, किस तरह की ओडिशा को ज़रूरत है किस तरह के Development की, और whose need can be called Odisha Odisha Odisha's need, और वास्तव में हम किसकी नीड की ज़रूरतों को पूरा करने के लिए कह सकते हैं कि हाँ वास्तव में हमने ये भी ओडिशा की नीड थी जिसको हमने पूरा कर दिया। इसके बाद देखिए साइड में थोड़ी सी एक स्टोरी फिर से ओडिशा से रिलेटेड दी है। वहाँ के जो विलेजेस हैं उन्होंने किस तरह से प्रोटेस्ट किया अगेंस्ट पॉस्को प्लांट, जब वहाँ पे पॉस्को प्लांट लगने वाला था तो भुवनेश्वर की थोड़ा सा स्टेटमेंट दिया है यहाँ पे कि किस तरह से लोगों को डर था कि उनको डिस्प्लेस कर दिया जाएगा उनकी जगह से, जब यहाँ पे पॉस्को इंडिया स्टील प्लांट जगत सिंहपुर में डिस्ट्रिक्ट में यहाँ पे बनने वाला था तो वहाँ पे काफ़ी सारे लोग जो थे उन्होंने डेमोन्स्ट्रेशन दिया जो कोरियन कंपनी थी उसके ऑफिस के बाहर थर्सडे के दिन, और और उन्होंने डिमांड की जो भी मेमोरेंडम जो साइन हुआ, जब जो अभी हमने बात करी कि एक मेमोरेंडम एक एग्रीमेंट साइन होता है, तो उसके खिलाफ वो डिमांड कर रहे थे कि जो भी मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग जो साइन हुआ है बिटवीन जो कंपनी और ओडिशा की गवर्नमेंट के बीच में एक साल पहले, उसको कैंसिल कर दिया जाए, क्योंकि यहाँ पे और।
क्योंकि इनको ये लगा था कि इनको इनकी जगह से वहाँ से खाली करा दिया जाएगा, हटा दिया जाएगा, वहाँ पे कंपनी सेटअप हो जाएगी। तो यहाँ पे सौ से ज़्यादा मैन और वीमेन जो थे वो इकट्ठे हुए और, और वो डिफरेंट डिफरेंट इलाकों से आए थे, ग्राम पंचायत से आए थे, ढिंकिया की, नियो गाँव के आए थे, गडक गढ़कुजुंगा गाँव के आए थे। ट्राई टू एंटर, उन्होंने सबने ट्राई किया था कि वो ऑफिस प्रीमिसेस में घुस जाए, बट जो पुलिस है उन्होंने उसको रोक लिया, उन लोगों को रोक दिया भारी। उन्होंने काफ़ी स्लोगन्स भी लगाए, काफ़ी प्रोटेस्ट किया कि कंपनी जो है वो इस तरह के प्लांट को सेटअप ना करे, क्योंकि उनकी ज़िंदगी जो है वो ज़्यादा मैटर करती है, वो ज़्यादा कॉस्टली है रेदर देन की setting up of this plant. The फिर जो डेमोन्स्ट्रेशन पूरा ऑर्गेनाइज हुआ वो राष्ट्रीय युवा संगठन ने ऑर्गेनाइज किया था और साथ ही जो नवनिर्माण समिति थी उनके द्वारा ये पूरा का पूरा डेमोन्स्ट्रेशन जो था वो ऑर्गेनाइज किया गया। इसके बाद देखिए आप स्टार्ट करते हैं Political Contestation क्या होता है, किस तरह से पॉलिटिक्स में टकराव होता है जब लोगों की सोच नहीं मिलती है। तो यहाँ पे दिस क्वेश्चंस जो हैं वो can not be answered by an expert. तो इस तरह के जो क्वेश्चंस हैं जो भी हमने अभी क्वेश्चंस आगे ऊपर वाले पैरा में डिस्कस किए, तो इस तरह के क्वेश्चंस का कोई भी जवाब कोई एक्सपर्ट नहीं दे सकता है। इस तरह के डिसीजन से किस तरह के इंटरेस्ट जो है वो एक social ग्रुप के लिए ज़्यादा फायदेमंद होंगे या किसके अगेंस्ट होंगे, तो उसकी भी हम तुलना नहीं कर सकते हैं। प्रेजेंट जनरेशन के लिए ज़्यादा वैल्यूबल है या अगेंस्ट फ्यूचर जनरेशन के लिए। इस तरह से देखिए in a democracy such major major decision should be taken और at least approve by the people themselves. तो democracy में तो हम कह सकते हैं कि इस तरह के जो डिसीजंस हैं उनके जो फैसले हैं वो एटलीस्ट किसको अप्रूव करना चाहिए, किसको लेने चाहिए, वो वहाँ की जनता जो है पीपल है उनको अपने आप ही लेने चाहिए। और इसके लिए बहुत ज़रूरी है कि वो एडवाइस करें जो एक्सपर्ट्स हैं, जो माइनिंग में माइनिंग के एक्सपर्ट्स हैं, जो इन्वायरमेंटलिस्ट हैं और जो इकोनॉमिस्ट हैं, उनसे पूछ के उनसे एडवाइस लेके कुछ भी फैसला करें। येट द फाइनल डिसीजन, तो हमें ये डिसीजन मिलता है कि जो Political Decision है वो taken by people's representative who are in touch with the feelings of the people. तो फाइनली फाइनल डिसीजन जो है वो Political Decision जो है उसको पीपल्स ने जो चुन के जो अपने उम्मीदवार भेजे हैं, रिप्रेजेंटेटिव्स भेजे हैं, वो फैसले लें। बट वो कैसे लें, वो जो आम जनता है उनकी भावना को समझ के उनसे रजामंद होके कि किस तरह का विद्रोह ना हो, ठीक है, उनसे रजामंद होके वो फैसले लें। इसके साथ ही जब देखिए हमारे कंट्री जब independence मिल गई तो काफ़ी सीरियस यहाँ पे मेजर डिसीजंस लिए गए, काफ़ी टेंशन्स भी थी। तो ईच ऑफ दिस डिसीजन, जो भी डिसीजंस लिए गए, could not be made independent of other such decisions. All these decisions were bound together by a shared vision or model of economic development. तो जो भी डिसीजन लिए वो ये नहीं कि एक एक अपने इंडिविजुअल डिसीजन लिए, नहीं, सबने मिलजुल के डिसीजन लिए, शेयर किया विजन अपना अपना, डिबेट के थ्रू सारे डिसीजन लिए गए। और उनका मेन मोटिव भी था कि economic development से रिलेटेड ही डिसीजन लिए जाएँ ताकि सबका विकास हो पाए। ऑलमोस्ट अगर देखा जाए नेक्स्ट पैरा में तो almost everyone agree that the development of India should mean both economic.
Growth and social and economic justice. तो सभी का जब सबने मिलजुल के जब भी वो कोई फैसले लेता था तो बिल्कुल Development की बात होती थी और सब एग्री भी करते थे कि Development जो है कंट्री की उसका सीधा मतलब है जो economic growth हो, social और economic justice भी हो। It was also agreed that this matter can not be left to businessman. और इसके साथ ही उनका ये भी मानना था कि आप इस तरह के जो मैटर हैं, जो कंट्री की Development है, उसको आप बिजनेसमैन के ऊपर नहीं छोड़ सकते हो, आप इंडस्ट्रियलिस्ट लोगों के ऊपर नहीं छोड़ सकते, आप किसान के ऊपर नहीं छोड़ सकते कि वो अपना खुद का फैसला ले लें। बट इसके लिए कौन फाइनली काम करेगा, वो फाइनली काम करेगी गवर्नमेंट जो है वो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट की रोल प्ले करती है इन तरह के डिसीजंस को लेने के लिए। और इसके साथ ही देखिए कई तरह के डिसएग्रीमेंट भी हुए, कई लोग इससे सहमत भी नहीं होते थे। ऑन द काइंड कभी-कभी की जो रोल है गवर्नमेंट का वो ये भी होता है कि वो must play in ensuring growth with justice की, वो ये भी देखें कि किस तरह से growth हो, हो justice की। साथ ही ये भी बहुत नेसेसरी है कि एक सेंट्रलाइज इंस्टीट्यूशन होना चाहिए जो पूरी एंटायर कंट्री के लिए स्कीम्स बनाए, प्लान बनाए, प्रोग्राम बनाए कि किस तरह का काम होना चाहिए। तो should the government itself run some key industries and business. तो क्या आपको लगता है कि जो ये गवर्नमेंट है क्या अपने आप ही कुछ इंडस्ट्रीज और बिजनेस को रन कराती है? How much importance was to be attach to the needs of justice if it different from the requirements of economic growth. तो इसी तरह से क्या, अ, जो justice की हमें ज़रूरत पड़ती है उसकी क्या इंपॉर्टेंस है, क्या वो इशू डिफरेंट है from the requirements of economic growth. तो इसके बारे में हम थोड़ा जानेंगे। तो इस तरह के जितने भी क्वेश्चंस जो इन्वॉल्व होते हैं इस तरह के कंटेस्टेशन में, तो ये बहुत ही टकराव होती है पॉलिटिक्स में, अ, क्योंकि लोगों के, अ, व्यूज़ नहीं मिलते हैं, उनके ओपिनियंस नहीं मिलती हैं, और इस वजह से काफ़ी सारे जो डिसीजंस होते हैं वो पॉलिटिकल कॉन्सिक्वेंस के बाद ही ये इस तरह के डिसीजंस लिए जाते हैं, उसका रिजल्ट हो जाते हैं ये। मोस्ट ऑफ दिस इश्यूज आप देखोगे तो इसमें इन्वॉल्व होते हैं पॉलिटिकल जजमेंट भी, रिक्वायर्ड कंसल्टेशंस चाहिए अमंग पॉलिटिकल पार्टीज, और ताकि वो और अप्रूवल भी चाहिए पब्लिक का। देखिए जब कोई भी डिसीजन लिया जाता है तो पॉलिटिकल लीडर्स तो आपस में तो कंसल्टेशन करते ही हैं, नेगोशिएशंस भी करते हैं कुछ, साथ ही उनको पब्लिक का भी अप्रूवल चाहिए। That is why we need to study, और यही एक वजह है कि हमें पढ़ना पड़ेगा जो प्रोसेस है पूरा Development का as a part of the history of politics in India. तो ये एक इंपॉर्टेंट पार्ट बन गया है पॉलिटिक्स का, पॉलिटिक्स की हिस्ट्री में India के। इसके बाद देखिए जो पिंक कलर का जो बॉक्स दिया है यहाँ पे से भी आपका कुछ, आ, वन मार्क और थ्री मार्क्स का क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बन सकता है कि what do you mean by left and what is, uh, what do you mean by right. तो ये देखिए पॉलिटिकल पार्टीज थ्योरी की आइडियोलॉजी के अकॉर्डिंग किस तरह की पार्टीज की बात हो रही है यहाँ पे। तो देखिए पॉलिटिक्स की बात करें मोस्ट ऑफ द कंट्रीज में तो आप काफ़ी ज़्यादा रेफरेंसेस मिलेंगे आपको, काफ़ी आप फाइंड आउट करते हो डिफरेंट डिफरेंट पार्टीज होती हैं, ग्रुप्स होते हैं, और उनकी सबकी आइडियोलॉजी और लर्निंग जो होती है वो डिफरेंट होती है, कईयों की लेफ्ट होती है, कईयों की राइट आइडियोलॉजी और लर्निंग होती है। तो ये जो टर्म्स हैं बेसिकली ये किसी, अ, कंसर्न ग्रुप और पार्टीज जो रिगार्डिंग social चेंज और जो रोल होता है उनका स्टेट में इफेक्ट करता है जो इकोनॉमिक रीडिस्ट्रीब्यूशन को, उसकी पोजीशन को यहाँ पे बताता ही है। तो जैसे अब मैं लेफ्ट की बात करूँ तो देखिए लेफ्ट आइडियोलॉजी क्या बताती है, लेफ्ट आइडियोलॉजी के अकॉर्डिंग जो लोग इस अ, को फॉलो करते हैं तो उनका मानना है कि ये किसके फेवर में होते हैं, ये फेवर में होते हैं पुअर लोगों के, जो पिछड़े वर्ग के लोग होते हैं, उन वो चाहते हैं कि इन गरीब लोगों को, पिछड़े वाले वर्ग के लोगों को पूरा सपोर्ट मिले गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ का, ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट्स इन सेक्शंस के लोगों को यहाँ पे मिल पाएँ। तो इनकी सोच ये है, ठीक है, जो लेफ्ट वाले हैं। आप देखिए जो राइट वाले होते हैं, ठीक है, तो राइट वालों की क्या आइडियोलॉजी है, क्या लर्निंग है उनकी। तो जो राइट पॉलिटिक्स में आते हैं, पॉलिटिकल पार्टीज की जो थिंकिंग है, तो द राइट इनका कहना है कि जो ये बिलीव करते हैं फ्री कॉम्पिटिशन का, ठीक है, कि एक फ्री कॉम्पिटिशन होना चाहिए मार्केट में और मार्केट इकोनॉमी पे ज़्यादा ध्यान दिया जाए, उसको पूरा इंश्योर किया जाए, उसकी प्रोग्रेस होनी चाहिए और साथ ही जो गवर्नमेंट है वो बहुत ही कम से कम यहाँ पे इंटरफेयर करे, ज़्यादा इंटरफेयर ना करे मार्केट पॉलिसीज़ में, तो फ्री कॉम्पिटिशन होने दे, फ्री ट्रेड होने दे, किसी तरह के लिमिटेशंस यहाँ ना लगाया जाए, जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा ये अगर इंडस्ट्रीज जो हैं ये ज़्यादा विकास करेंगे तो वास्तव में देश की भी इकोनॉमी ज़्यादा डेवलप करेगी। तो देखिए लेफ्ट और राइट, देखिए एक अपोजिट टर्म्स हैं लेफ्ट और राइट, तो इसी तरह से इनके जो व्यूज़ हैं, इनके आइडियोलॉजीज भी हैं, वो भी डिफरेंट है कि एक जो है एक फेवर करती है पुअर को तो दूसरा फेवर करते हैं कैपिटलिस्ट को। इसके बाद देखिए यहाँ पे हम मूव करते हैं नेक्स्ट पैरा पे, वो नेक्स्ट टॉपिक पे, तो ये है आइडियाज़ ऑफ Development, ठीक है। तो आप देखिए आइडियाज़ ऑफ Development की बात करें तो बिल्कुल आपने क्लास टेंथ में भी इसके बारे में पढ़ा हुआ होगा। हमारा इकोनॉमिक्स का पहला चैप्टर था Development, तो वहाँ पे हमने ये बातें बहुत क्लियरली जानी थी। देखिए एनसीईआरटी की ऐसा नहीं है कि आपने जो प्रीवियस क्लासेस में पढ़ा वो आपको आगे नहीं मिलेंगी, तो आपको पूरा याद रखना पड़ेगा कि आपने प्रीवियस क्लासेस में क्या पढ़ा था। तो यहाँ पे आइडियाज़ ऑफ Development से रिलेटेड बताया कि किस तरह के आइडियाज़ होते हैं, क्या Development होती है। तो देखिए हर पर्सन के अकॉर्डिंग जो मीनिंग है Development का वो डिफरेंट डिफरेंट होता है। एक इंडस्ट्रियलिस्ट चाहेगा कि उसका प्लान है कि स्टील प्लांट वहाँ पे बन जाए तो उसकी Development हो जाएगी। आदिवासी कम्युनिटी सोचती है कि अगर स्टील प्लांट बन गया तो उनको वहाँ से हटा दिया जाएगा, तो उनके लिए वो Development नहीं होगी बल्कि उनके लिए डिस्ट्रक्शन होगी। तो इस तरह के आ, हमें काफ़ी सारे जब डिस्कशन करते हैं तो हमें पता चलता है कि किस तरह के contradictions हैं, conflicts और डिबेट्स होते हैं। इसके साथ ही देखिए अगर फर्स्ट डेकेड आफ्टर independence की बात करें तो काफ़ी ज़्यादा डिबेट हुए थे अराउंड दिस क्वेश्चन, इस क्वेश्चन पे कि किस तरह का Development होनी चाहिए और सब लोगों के लिए Development होनी चाहिए, ऐसा नहीं कि सिर्फ कुछ लोगों के लिए Development होनी चाहिए। तो जब डिस्कशन हुआ तो बहुत लोगों का मानना था कि Development का लोग क्या मतलब निकालते हैं, Development का लोग मतलब निकालते हैं वेस्टर्न कल्चर। अगर आप वेस्टर्न कल्चर अपना लो, अपना Modernization हो जाओ, थोड़े मॉडर्न बन जाओ, तो आपके लिए वो Development होती है, ठीक है। तो ये काफ़ी ज़्यादा माने माना जाने लगा। हमारी कंट्री में भी अगर आप ज़्यादा इंडस्ट्रियलिस्ट हो जाओ, ज़्यादा इंडस्ट्रीज ओपन हो जाए, जिस तरह से वेस्ट वेस्टर्न साइड में है, इन कंट्रीज़ में जिस तरह से इतनी इंडस्ट्रियलाइजेशन हो चुका है, तो वैसे अगर आप अपनी कंट्री में कर लोगे तो आप भी मॉडर्न होगे, आप भी डेवलप होगे। तो इस तरह की थिंकिंग एक्सपर्ट्स ने दी है और इन लोगों का विश्वास है कि इस तरह के Modernization को माना जाता है जो जो वो लोग फॉलो करते हैं, अगर हम उसी तरह से उनको कॉपी करने लग जाए तो हम भी मॉडर्न हो गए। इसी तरह से देखिए कि किस तरह का ब्रेक डाउन होना चाहिए social स्ट्रक्चर्स का, विच ये Modernization की वजह से क्या होता है, जो वेस्टर्न कल्चर का अगर अपना अपनाओगे तो आपने देखा होगा इसकी वजह से क्या होता है, जो हमारे खुद के ट्रेडिशनल social स्ट्रक्चर्स हैं, जो हमारे खुद के रिचुअल्स हैं, हमारे जो रीति रिवाज हैं, वो धीरे धीरे टूटते जा रहे हैं, ठीक है। और इसके साथ ही क्या राइज हो रहा है, इसके साथ ही उत्पत्ति हो रही है कैपिटलिज्म और लिबरलिज्म की। Modernization जो है वो और भी एसोसिएटेड है आइडियाज़ ऑफ growth, किस तरह के आइडियाज़ होने चाहिए growth को लेकर, material progress कैसे होनी चाहिए, साइंटिफिक rationality, तो Modernization इससे भी रिलेटेड है, ठीक है। तो ये लाइन अंडरलाइन कर लीजिएगा। इसके साथ ही देखिए this kind of idea of development allowed everyone to talk about different countries as developed, developing और अंडर डेवलप्ड। इसके साथ ही जो आइडिया है development का, उसके अकॉर्डिंग ही हर कोई बात करता है डिफरेंट कंट्रीज़ के बारे में कि वो कंट्रीज़ डेवलप्ड है, डेवलपिंग है या फिर अंडर डेवलप्ड है। तो आई होप आपको यहाँ तक क्लियर हो गया होगा। सो, इसके बाद आपका जो नेक्स्ट कंटेंट है वो मैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में एक्सप्लेन कर दूंगी। So thank you everyone and please like share and subscribe this channel for more updates.